नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Bharat Express में और मैं हूं स्नेहा आपके साथ। लोकसभा चुनाव का छठा चरण पच्चीस मई को है, लेकिन इस बीच खबर आ रही है कि योगी सरकार यूपी में ओबीसी कोटे में मुसलमानों को दिए जा रहे आरक्षण की समीक्षा कर सकती है। उत्तर प्रदेश में चौबीस से ज्यादा मुस्लिम जातियों को आरक्षण का लाभ मिलता है। ओबीसी वर्ग में मुसलमान के आरक्षण के मामले पर सरकार ने जांच करने की तैयारी शुरू कर दी है। सूत्रों के हवाले से जानकारी मिली है कि सपा सरकार में इसके लिए नियम बनाए गए थे, जिसकी समीक्षा की जा सकती है। सूत्रों का इस मुद्दे पर यह भी कहना है कि समीक्षा के तहत ये पता किया जाएगा कि मुसलमानों को आखिरकार किस नियम व्यवस्था के तहत ओबीसी कोटे में आरक्षण दिया जा रहा है। दावा किया जा रहा है कि यूपी में ओबीसी को जो सत्ताईस फीसदी आरक्षण दिया जाता है, उसमें मुस्लिमों की लगभग दो दर्जन जातियों को पिछड़ों के कोटे में रिजर्वेशन दिया जाता था। तो वहीं ऐसे में इस बात की जांच की जाएगी कि ये आरक्षण क्यों और कैसे दिया जाता था, क्योंकि सपा सरकार में इस तरह की व्यवस्था की गई थी, उसमें कई मुस्लिम जातियों को शामिल किया गया था, जिस पर अब बीजेपी दावा कर रही है कि इन नियमों के विरुद्ध जाकर ये व्यवस्था की गई थी, इसलिए अब इसकी समीक्षा की जानी चाहिए, क्योंकि जांच पड़ताल में पता चल जाएगा कि ये नियम कैसे बना और इसे कैसे लागू किया जा रहा है। इसके बाद सरकार की ओर से जरूरी कदम उठाए जा सकते हैं। बता दें कि यूपी सरकार का पिछड़ा कल्याण बोर्ड इसकी जानकारी जुटा रहा है और सरकार की ओर से ये आदेश दिए गए हैं कि पूरी बारीकियों से इस रिजर्वेशन की और इसे दिए जाने से लेकर आज तक कितने लोगों को इस आरक्षण का लाभ मिला है, कितनी जातियों को इसका लाभ मिला है का सारा डेटा जुटाकर सरकार को दिया जाएगा, जिसके बाद इसकी समीक्षा की जा सकती है। खबर तो ये भी है कि सीएम योगी भी इसमें शामिल हो सकते हैं, लेकिन अभी इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है। फिलहाल खबरों में बस इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Bharat Express.